नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है जिसका नाम है Buy Sell Signal software. अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं और लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के मेरा वीडियो को देख लीजिए, शायद आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। तो आज को जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज को मैं Nifty एंड BANKNIFTY का परफॉर्मेंस दिखाने जा रहा हूँ। आज का डेट ऊपर में देख लीजिए, तीस तारीख है। तो अगर थर्टी अप्रैल, तीस अप्रैल को अगर आप Nifty BANKNIFTY में काम किए हैं तो आपको पता है जो मार्केट कैसा था। तो इस टाइप का मार्केट में कैसे सॉफ्टवेयर में काम करना है या हम लोग का सॉफ्टवेयर कैसे आपको हेल्प करेगा, उसका बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देने जा रहा हूँ। ट्रेंडी मार्केट में तो कोई भी सॉफ्टवेयर अच्छा वर्क कर लेता है, मगर साइडवेज मार्केट में मार्केट जब मैनिपुलेट होता है उस टाइप का सिचुएशन में कैसे काम करना है, कैसे समझना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही होता है। जैसे हम लोग आज को अगर BANKNIFTY का परफॉर्मेंस देखते हैं, ये आज का BANKNIFTY का फर्स्ट कैंडल था, तो मुझे दिखाई दे रहा है आज को BANKNIFTY में ह्यूजली गैप डाउन हुआ है, मार्केट फॉल हुआ है। यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ था, ये आज का फर्स्ट ओपनिंग कैंडल है। तो as per gap theory generally market क्या होता है, जब भी किसी दिन मार्केट गैप डाउन होता है उसका फर्स्ट टेंडेंसी होता है जो वो ऊपर का तरफ भागे और वो उसका गैप को फिलअप करने का कोशिश करता है। तो बहुत बंदा यहाँ पर थोड़ा फंस जाता है, जो लोग सोचता है जो अल्टीमेट मार्केट ऊपर चला जाएगा, मगर पूरा ऊपर कंटिन्यू नहीं करता है, वो उसका गैप को फिलअप करने का बाद फिर से नीचे आने का कोशिश करता है। मगर ये नीचे आने का कोशिश करेगा या फिर टोटली ऊपर चला जाएगा, ये समझ में आएगा आपको मेरा ये नीचे का इंडिकेटर को देखते हुए। देखिए नीचे का एक इंडिकेटर है, ये एक्चुअली आपको बताएगा जो अभी मार्केट में कौन सा स्ट्रेंथ है। इस इंडिकेटर में आपको मिडिल में एक वाइट हॉरिजॉन्टल लाइन दिखाई दे रहा है जिसे मैं न्यूट्रल कहता हूँ, और इस इंडिकेटर का मेन काम यही है, जो ये जो लाइन आपको दिख रहा है, देखिए ग्रीन होके ऊपर का तरफ जा रहा है, मतलब यहाँ पर मार्केट ऊपर जा रहा है, मगर जब तक ये वाइट को तोड़ के ऊपर नहीं जाएगा तब तक आपका कंफर्मेशन नहीं आएगा जो मार्केट वाकई बाइंग ट्रेंड में घुसा है या नहीं घुसा है। तो जिस टाइम मार्केट आज को ओपन होते ही धराधर ऊपर का तरफ भागना शुरू किया था, इसका इंडिकेशन ऐसा नहीं था जो ये ऊपर ही जाने वाला है, क्योंकि नीचे का लाइन न्यूट्रल का नीचे खड़ा था, ये जस्ट उसका गैप को फिलअप करना चाहता था। तो एज पर गैप थ्योरी ये गैप को फिलअप करने के लिए इतना ऊपर भागा, मगर धीरे धीरे देखिए अल्टीमेट ये नीचे पे आके खड़ा कर दिया। इसका पीछे कारण यही है, जो नीचे का जो लाइन है, ये लाइन इंडिकेटर आप देख रहे हैं, ये वाइट लाइन का नीचे मूव करने का मतलब है मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो डाउन में गिरा हुआ है, अल्टीमेट मार्केट को नीचे ही आना पड़ेगा। तो अल्टीमेट देखिए साढ़े तीन बजे तक अगर देखते देखते अल्टीमेट मार्केट नीचे ही आ गया। और अब आपका मन में एक क्वेरीज आ सकता है जो ये सेल का कॉल में तब मुझे ट्रेड कब करना चाहिए था।
दिन का जो फर्स्ट कैंडल बना था, सोचिए फर्स्ट कैंडल था, इसका लो का नीचे सोचिए मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। देखिए आपका सामने एक लाइन ड्रॉ किया हूँ। अब ये जो लाइन आप ड्रॉ कर, मैं यहाँ पर किया हूँ, बेसिकली जब तक कोई भी कैंडल का क्लोजिंग इस लाइन का नीचे नहीं होता है, मतलब फर्स्ट कैंडल का लो का नीचे नहीं होता है, जैसे यहाँ से लॉजिकली अगर बात किया जाए तो ये जो कैंडल आप यहाँ पर देख रहे हैं, इस कैंडल मतलब लगभग एक बजकर पचास मिनट का ये जो कैंडल है, यहाँ से मार्केट का जो ट्रेंड है वो सेलिंग के लिए ज़्यादा सिक्योर है, इससे पहले नहीं था। अगर ये फर्स्ट कैंडल का लो को नहीं तोड़ता तो मैं बोल ही सकता था जो शायद Nifty में सेलिंग ऑर्डर नहीं लगाना है। अगर ये फर्स्ट कैंडल का लो को तोड़ पाता है तभी जाके आपको सेलिंग ऑर्डर लगाना चाहिए, अदरवाइज not. तो BANKNIFTY का ये जो चार्ट में मुझे आज का जो सारा दिन का परफॉर्मेंस है इसमें एक चीज़ क्लियर हो गया, फर्स्ट मार्केट गैप डाउन हुआ तो उसके लिए ऊपर का तरफ भागने लगा। ये कोई बाइंग ट्रेंड नहीं था, सिर्फ नीचे का इंडिकेटर आपको बता दिया जो व्हाइट का नीचे है मतलब मार्केट का जो स्ट्रेंथ है सेलिंग में है। मगर मैं यहाँ पर सेलिंग भी नहीं कर सकता था जब तक ये फर्स्ट कैंडल का जो लो वैल्यू है उसको नहीं तोड़ता। तो फर्स्ट कैंडल का लो वैल्यू देखिए आपको इस कैंडल ने तोड़ा है, जो मेरा कर्सर पॉइंट है, तो इस कैंडल का बाद ही आपको ट्रेड करना था, इससे पहले नहीं। तो आशा करता हूँ आपको चीज़ थोड़ा सा समझ में आया है। देखिए ये डेढ़ एक बजकर पचास मिनट का कैंडल था, तो एक बजकर पचास मिनट पे आपका जो ब्रेकआउट हुआ है मार्केट का, उसका बाद आपका जो पोजीशन है सेलिंग के लिए ज़्यादा सिक्योर है, उसका पहले सिक्योर नहीं था। अब यही सेम चीज़ अगर आप मैं Nifty में भी देखूंगा, देखिए Nifty में सेल का कॉल बना था सुबह को ही। अब इसमें भी देखिए सेम लॉजिक है, मार्केट गैप डाउन हुआ है और इसके लिए धड़ाधड़ ऊपर भागने, भाग गया मार्केट, मगर इसमें भी आपको वेट करना है जो फर्स्ट कैंडल बना था उसका लो कब तोड़ेगा। लॉजिकली देखिए ये जो कैंडल है, ये जो लंबा कैंडल आपको दिखाई दे रहा है, ये भी देखिए दो बजकर दस मिनट का कैंडल था। इसका बाद अगर आप कोई एंट्री लेता है मतलब इसका बाद ही आपका पोजीशन सिक्योर है, इसका पहले आपका पोजीशन कभी भी रिस्क में फंसा सकता है जब तक फर्स्ट कैंडल का लो को नहीं तोड़ेगा। तो पूरा चीज़ ही समझने के लिए है, लॉजिक के लिए अगर आप सही खेलेंगे तो ही जाके रिटर्न मिलेगा। दिन में एक कॉल ही में ही आप अपना अच्छा खासा रिटर्न ले सकते हैं, मगर वो एक कॉल को चूज़ करना ही सबसे इंपॉर्टेंट है। तो Nifty एंड BANKNIFTY का आज का जो भी परफॉर्मेंस था, यहाँ पर बहुत बंदा फंसा है और इस टाइप का मार्केट में बहुत बंदा बार बार लॉस खाता है। वो लोग सिर्फ सिग्नल को देखते हुए ट्रेड ले लेता है मगर लॉजिक को समझता नहीं है जो आज को मार्केट का सेंटीमेंट क्या है, मार्केट क्यों ऊपर भाग रहा है, अगर ऊपर भाग रहा है तो क्या बाय करना है या फिर मुझे वेट ही करना है सेलिंग के लिए।
अगर सेल करना है तो कब तक मैं वेट कर सकता हूँ, किसका बाद सेल करना चाहता है चा, चाहिए, तो ये सारा चीज़ को आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। तो अगर आपको वीडियो में थोड़ा सा भी समझ में आया है तो ऑब्वियसली लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आपको समझ में नहीं आया है तो वीडियो का नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वहाँ पर मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिया हुआ है। और भी डिटेल्स में अगर आपको जानना चाहिए तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मुझे फ़ोन कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। और इस मार्केट रिलेटेड अगर आपको मेरा और भी बहुत सारा वीडियोस देखना है मेरा सॉफ्टवेयर का, तो वीडियो के नीचे मेरे चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं, बहुत सारा वीडियोस मिलेगा। कुछ वीडियोस देख लीजिए, कुछ आइडियाज़ हो जाएगा, उसका बाद भी अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो बोलिएगा। पूरा मार्केट लॉजिक का है, अगर आप लॉजिक सही से फॉलो करेंगे तो रिजल्ट भी ऑब्वियसली है। तो thank you, thank you so much. अगर आप वीडियो को अभी भी वॉच कर रहे हैं तो लाइक करना ना भूलिए, लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। Thank you, thank you so much, good bye.